नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel, मेरा नाम शिबिन, मैं आज इस video tutorial में आपनों को पास लेकर आ रहा हूँ, RainDeck POS Billing Software जो है, इसमें बहुत सारा advanced features है, अभी लेकर आए हो हैं, latest features, सब कुछ आपको दिखा देंगे, और इस software और इसका hardware सब कुछ हम दिखा देंगे अभी, और इसी software में आपको बहुत सारा options आपको अभी नया मिल जाएंगे, जैसा for example, यह जो बारकोड जो प्रिंट होती है, यह जो बारकोड होती है, यह तो इच बारकोड होती है, यह आपको इसी software से बेना सकता है, और इसी software से लेकर कि आपको यह फोर साइस में पूरा बारकोड प्रेंट कर सकता है, यह अपना जो इंगिजेट प्रेंटर होती है, यह जो बारकोड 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 प्रेंटर होती है, में एक कीच लिए देखो कोई कितना बिक कोई भी स्टिकर कितर से ओ मतलब इसमें अवर्डी कटिंग है लाइं लाइन में कटिंग होती है यह आप अपना प्रोड़क्ट में सीधा चिपका के आपको स्कान करके सेल कर सकता है यह जो स्टिकर रोल है ना वीमस का है वीमस कमपन बाहुत सस्थ होता है प्रंड़क्र प्रंड़िंग इसमें ऐक शीट को आपको त्री रूप्यस तुंडीपईस पाठता है यानी 350 रूपीस तुंडीपैस टूंदी पाठता है य्यानी 220 पैस पर 100 शीट लुए किटना भी क्वांटिटी आपको बल्क में ब्रंड करके आपको प्रोडक्ट में चिपका सकता है और इसे सफ्ट्वियर में और कुछ अड़ों डिजस क्या है इसमें बहुत सहरा टाइप का इन्वोईस में ऑसके आपको परक्सामल देखो यह फॉर का इन्वोईस जो ह तो यह फॉर साइज का इन्वोईस भी बेंजाएंगे इसमें से और फॉर एक्सामल आपको तर्मल प्रिंटर लगा के पी ओस्परिंट करना चूंच का यह भी इसी प्रिंटर से आपको तूंच का प्रिंटर भी कर सकता है उसमें भी कोई परक्रोब्लम नहीं है तो इस तर इस तर जाएध में बताएंगे आपको यह पाकेज लगाने से आपको सवारी करशारी स्ीस्टम हो जाएंगे तो सब से पहले हमारे कुत सैर गंज है इस किस तरीगा यह सदे गे के यह वहला जो thermal printer होती है देखोय जो combo thermal printer होती है इस तर्मल printer से आपको बार्खवfert रेशेटा है मैं आपको दिखा देता है है। इस तरीका से जो बार्खव सप्लार होती है, तेखो K Soo लिए परेंटर की ढयांस रिखा डालके इसखांटर से सीधे इसका अंदर सीधे यह प्रिंट बाहर का दो और दो जो तंश कर रखोर अद कर दो डाल दो और कुछ नहीं करना जो प्रिवेस जो प्रिंट हो गया मैंने कट करके निकाल देता हूंगे निकाल दिया मैंने इसमें आभी कोई कट प्रिंटिंग तो ही नहीं है आप सीधा इस तरी के से पैपर इसका अंदर रखो कोई भी स्पेशल अलेइनमेंट कुछ भी है नहीं आपको सीधे देखे सामने दिखा देता हूं कुछ भी है नहीं सीधा लगा दो कर दीचे अबने बेंद कर दीजिए और उसका जो सुच जो है ओन कर दीजिए ताकि यह थोड़ा सा पर आगे तीछे करके वह अलेमेंटिक कर प्रिंटिंग अब लुए रहे उसमें फर्स्ट अफॉल हमने जो प्रिंटर जो है एकस्सपिट फ्री क्रिंटर जो है उसमें प्रिंटिंग प्रिंटिंग प्रिंसट में जाकर बार् कोड सेट बर देंगक देखे ने इंद बौत कर देना 50 वै 25 यह पकर न्यू करके इदर भी शकता है और यह OK कर दीजिए उसके बाद अपना Rinduck POS Billing Software पुलके बार कोड में क्लिक कर दीजिए फरक्साम्बल यह जो प्रड़क का बार कोड एकोंसा है आप इतर टिक कर देने इस तरीका से अपको देख भी सकता देखो एक दम क्लियर प्रिंट और हो जो है न एक दम स्टिकर का संथर में आजाती है जिनोपोंसिजिए पोसिशन जो अति इसका से आपको जो बार कोड बंत कर सकता है बार कोड मेंने एक बार कोड तर से ले रहा हूं और अपना कोई-बी एक प्रोड़क में चिपका देंगा अभी फ्रक्साम्बल यह जो प्रोड़क्त Garlic यह प्रड़क्त के ओपर मैं इस तरीक से चिपका जैंगे जाएगे एक ब्रड़क्त के लिए दो अपको दुकान के नाम सबसे नीचे आजाएगे इस तरीका से एक प्रोड़क्ट में आपने बारकोड जिपका दिया आपका शेल्फ में रख दिया ठीक है उसके बाद इसका अंदर का जो पेपर हमने रिप्लेस कर देंगे इसके लिए प्रिंटर सुचोफ कर दीजिए ओपन करके यह पूरा सिस्टम निकाल दिजिए इसका पूरा निकाल दीजिए इसका जरुद नहीं है ज우ski पी नहीं इसके लिए आपका पास आये ंगे इस तरिका से जो थarta ₹ पैपर रोल आती है देखो यह वाला पैपर रोल होती है यह इसका अंतर डाल दीटिए इस तरीकस से पैपर रोल दीए मेंने कि अप्रिया कोई वी अलाइनमेंट कुछ भी नहीं है इसका अंतर एक स्लाइडर वह थोटा सा आगे रख दिये मने और जब यह ओन करेंगा यह प्लोस कर दिया कि इस दिए और ओन गरेगा थोड़ा सा पर बाहर आजाएंगे उसका कि वह चेकिंग करता है वह थर्मल पेपर है क्या वो स्टीकर पेपर कुण सा है वह चेकिंग रहेंगा आगे पीछे करके यह वी फस्टेम भी आपने पेपर और सुट्वर करने के आती है उसके बाद हमारा जो बिलिं सेटप में जाके प्रेंटिंग सेटप में प्रेंटिंग प्रफरेंटिंग उसमें रसीप्ट करदेने यानि यह जो रसीप्ट यूसर में रसीप्ट डाल जी हमने अप्ले करके ओके कर देने उसके बाद पीएवेवेवेवेवेवेवेवेवेवेवेवेवेवेवेवेवे अटोमाटिकली उधर आना चाहिए देख इतर स्कान करों ओडिकली करके उधर आ गया दो आ जान गया तो फॉन्टिटी दो हो जाएंगे इस तरीके से मैंने स्कान कर लिया, 290 रुपेस का जो इन्वोईस है, आप सेटिल, इदर आपने for example, 290 रुपे का करन्सी दिया हुनोंने for example, 500 और इदर 10 रुपेस को चेंज देना है, और इसमें save and print क्लिक कर दीजिए, यह मैंने cut कर देतो, और इदर नाया, बिल आपको अभी आ जाएंगे, save and print, तो इदर वो जो product का बिल इदर आ जाएंगे, तरह fast और clean, एक जब beautiful clean print आया हुए, मैं आपको दिखा दा रहा हूँ, इस simple way में cut भी कर सकता, आपको देखो, आपको company का नाम उपर आ जाएंगे, और सबसे नीचे जो ना, change कितना वापस दिया, वो सब details यहां आ जाएंगे, एक इस तरह सिंपल से way में आपको इसी software से, यानी, प्रिंट बिना सकता है, और इसी software से हमने, पियो मतलब यह जो यह वाला printer जो है, किस तरीका से उस करेंगे, देखेंगे, यह जो है, यह जो है, यह एक प्रिंटर है, यह मैं तोड़ा साइड में रखेंगे, और यह जो ए प्रिंटर है, यानी, इसमें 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 प्रि कुछ भी नहीं चाहिए ओलड़ी software में उलड़ी प्रीसेप्ट तेस आरे तरीकसर में उपड़ डाल जिए देखो और अपना software में जागर के इसके बारकोड चाहिए और यहां जेखो बारा लाएनट जेकर कर दिए और आपका प्रिंटर है 805 सेलेट कर दिए अपले कर दिए और प्रिंट कमण देलीजिये उड़ी इषाकस परिंट आना जेए मैने प्रिंटर काके बिल निकल पर एक इंड़ के रिक मेरोट प्रेंट अब तुरंद बाहर आधे हैंगे दवेस्तरीकस प्रेंडिंग चालो होगे Epson का प्रेंटर है Epson 805 मोडल है कोई भी प्रेंटर आप लगा सकते अपरेंटर नीजे के लिए प्रेंटर लिएत हैं अब user अबप्रैंटर का जो चांटर में आती है जो कटिंग सेंडर में आती है देखें इस त्रिक से अपको दिख सकता है एक्दम फर्फक्ति है इमने एक स्टिकर बीच से निकाल देग दो आपको तो आपको क्लीरले समझा देता हूं इधर स्केक में निकाल देखा तो यह जो है ना एकटम सेंटर में आया हुआ देखा है देखा है आपको फोकस होगा है इस टीशिट और प्राइस जो आपका कमशनी का नहीं बार कोड़ अब कुछ इसमें आया हुआ है यह भी मैंने अपन के हैं यह यह जो बार कोड़ पेपर हम निकाल डिए साइड में रखा और मेरी आभी दालरो हूं र्वल में डाल रौलर्मल आपका पेपर देरो हूं 1 second में बर भी मैं रौलर्ण का पेपर दाल रौ एफर इन्वैस का पेपर दाल रौं धेख यह आपका पेपर दाल रौ आपने जो मास्टर अंट्री में जा करके पहले टर्मिनल सेटिंस चेंडि करना है टर्मिनल सेटिंस यह हमने तर्मिनल प्रेंटर के लिए डाल रखा था यह डीड करके अपने एप्सन का प्रेंटर आढ़ेगी उसमेंthen805 और लेसर प्रेंटर टाल दो लेसर प्रेंटर मतलब एफ ओर का प्रेंटर के लिए डाला हुआ है सकस्फ्वुली सेवड और आपने इसमें जाएए प्रोडक्त है इसको हम स्कान करेंगे में ने इस तरीकत से हम स्कान करेंगे तूरंद हो प्रोडक्त इधर डेस्टोप पे आये होगा है हमने फॉरसलेट कर दिया आड़ टु काट और यहां आप डाल दीजिए 145 आड़ 7 प्रेंट इमेडिटली करके आपको इन्वेस्ट प्रेंट हो जाएंगे देखो यह दर प्रेंट कर दीजिए आपने Epson 805 स्रेंट कर दो apply print तो तुरंद आपको यह दर से प्रेंट आजाएंगे Epson 80 प्रेंट रसे एक फोर से इसमें आपको प्रेंट आजाएंगे प्रेंट बाहर आ रहे इस तरीके से ब्यूडिफूल प्रेंट आपको आजाएंगे एकदम क्ली इंप्रिंट है प्रोड़क का नाम आपका कंबिनी के इंफ्रमेशन टाइक्स का डीटिल साब कुछ आएंगे प्रोफेशनल वे में आपको बिल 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 सकता है सीजटी कितना है और एडिए और अपिशन वेर्ट भी आ जाएंगे ओटमैकल लिकर के पर स्काइक्स का प्रसलिज आ जाएंगे और प्रोड़क का नाम इतरा आगया देखो ती शर्ट और उसका जो HSN कोट अगर है तो वी डाएंगे इस तरीका से आपको वरी क्लिरली यह 4 साइस के बिल बना सकता है और फर एकसाम्बल आपको यह 5 साइस के बनाना है तो फर एकसाम्बल यह वाला जो बिल ले है यह 5 यह हाफ ओफ ओफ और है यह हमने यह पेपर निका है इस तरीके से डाल दीजिए यह टाइट कर दीजिए इस तरीके से इसका सेटिंग है बात में यहाँ एक चीज चोटा सा काम आपने करना है यह जो प्रेंटिंग सेटप इस प्रेंटर प्रेंटर जो है जो एफ़ाइ में प्रेंट करता है वह प्रेंटर जो है राइट क्लिक करके प्रिंटिंग सेटा से डिफाल्ट प्रेंटर कर देना एक्षण अपने जो यह जो बटन है इदर एक बटन आपको दिखाएंगे एफाई करके लगा दिए इमेंने पात में आपने जो प्रोड़क्ट से यह प्रोड़क्ट आपने स्कैन कर दीजिए जो प्रोड़क्ट अब कर दिया को ओटमेरिक करके दर आ जाएंगे तो बार कोड में रखे स्कान करना सोरी यह प्रोडक्ट जो है आपने इधर स्कान कर ले तिया बात में आपको इसको जो टॉटल एमोंट आया 140 रूपीस 145 आड़ कार्ट 7 प्रिंट डन हो गया और इसको प्रिंट इन्वोईस करके प्रिंट कर दीजिए ओटमेटिक ली इदर प्रिंट आजाएंगे इस तरिक से इसको इन्वोईस मिनगे एकदम क्लीर प्रोड़क्त आपका कंपिनी का नाम इदर आ गया कस्तमर का कंपिनी का डिटल्स इदर आ जाएंगे और प्रोड़क्त का नाम प्रक्समल टीशिट जो है उसका कॉंडिटी रेट डिसकोंट गीस्ट सब कुछ आगया तरह इस तरिक से आपको अपना दुकान आपको सारे सिस्टम हो जाएंगे तंकी फॉर वाचिंग इस वीडियो थैंक्यू बैबै